आज हम बात करने वाले हैं Autclav LB tablet के बारे में। इसे हम Autclav LB 625 tablet के नाम से भी जानते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसमें यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर अमोक्सिसिलिन 500 मिलीग्राम होता है, क्लेवुलेनेट एसिड 125 मिलीग्राम होता है, प्लस इसमें होता है लैक्टोबैसिल 60 मिलियंस स्पॉट्स और इसको हमेशा 30 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर रखा जाता है। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि हम अपने चैनल पर इस दवाई का कोई प्रमोशन या एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहे हैं, ना हमने इसकी जानकारी देने के लिए किसी कंपनी या ब्रांड से कोई पैसा लिया है। हम अपने चैनल पर फ्री में सभी तरीके की दवाइयों की फ्री में जानकारी आप सभी लोगों को लेकर आते रहते हैं। हम जान लेते हैं कि कौन सी समस्या होने पर इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है, डॉक्टर हमें खाने को देते हैं। तो Autclav एक एंटीबायोटिक दवाई है। यह बैक्टीरिया प्रोटेक्टिव कवरिंग के निर्माण को रोककर काम करता है, जो बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए आवश्यक है। क्लेवुलेनेट एसिड बीटा क्लेमकेज इनहिबिटर जो कि रेजिस्टेंस को घटाता है और बैक्टीरिया के खिलाफ अमोक्सिसिलिन की गतिविधि को बढ़ाता है। यह आपके इन्फेक्शन का इलाज करता है, लेकिन स्वस्थ गट बैक्टीरिया को भी मारकर आपने पाचन सिस्टम को बिगाड़ सकता है। हेल्दी बैक्टीरिया का संतुलन बनाने के लिए लैक्टोबैसिल्स को अतिरिक्त रूप से दिया जाता है। और हम बता दें आपको कि जो इससे हमारे शरीर में स्वाभाविक रूप से मौजूद उपयोगी बैक्टीरिया का नुकसान होता है। मतलब जितने भी बैक्टीरिया बनते हैं गलत या कोई भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, कोई एलर्जी हो गई होती है, वो आँख में, कान में, नाक में, गले में या माइंड में या पूरे पेट में कोई भी इन्फेक्शन हो गया, ऐसी प्रॉब्लम होने पर इसको यूज़ किया जाता है। इसमें प्रोबायोटिक्स होते हैं जो उपयोगी बैक्टीरिया को रिस्टोर करने, पाचन में सुधार और समग्र स्वास्थ्य को स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। बात कर लेते हैं इसे लेने के बाद जो साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं वो कौन-कौन से हैं। तो इसको लेने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा उल्टी आती है या उल्टी जैसा मन करता है, दस्त हो सकते हैं, उल्टी हो, हो सकती हैं, पेट फूल सकता है, गैस बन सकती है, रैशेज़ हो सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। ये थोड़ी-थोड़ी मात्रा में अगर आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं तो चिंता ना करें, ये धीरे-धीरे अपने आप ख़त्म हो जाते हैं। अगर हाँ यही रिएक्शन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ज़्यादा इफेक्ट कर रहे हैं या साइड इफ़ेक्ट डबल हो रहे हैं, ऐसी समस्या होने पर आप इस टैबलेट को लेना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें और समझ जाएं कि ये टैबलेट आपको सूट नहीं कर रही है। बात करें डोजेस की, तो डोज वैसे तो इसका पूरे दिन में एक ही बार लिया जाता है, लेकिन फिर भी आपके डॉक्टर जैसे बताएं उसी प्रकार से इस टैबलेट का डोज लेना है। अपने मन से कभी डोज नहीं लेना है, ओवरडोज बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आप इस टैबलेट का ओवरडोज लेते हैं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। कोई भी व्यक्ति, गर्भवती महिलाएं या स्तनपान कराने वाली महिलाएं डॉक्टर की सलाह के बिना कभी भी इस टैबलेट को इस्तेमाल ना करें। हम अपने चैनल पर सभी तरीके की दवाइयों के बारे में पूरी और सही जानकारी बिल्कुल फ्री में उपलब्ध कराते हैं, आपको देते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप, आप भी चाहते हैं दवाइयों से जुड़ी सभी तरीके की जानकारी पाना तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। हम जल्दी आपसे मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you so much.